जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं पंडित आशीष शर्मा। मेरा आज का ये वीडियो कन्या राशि के जातकों के लिए है, यानी यह वीडियो चंद्र राशि पर आधारित है। इस वीडियो में हमारी मुख्य रूप से चर्चा रहेगी कि इस महीने के अंदर चार ग्रहों का राशि परिवर्तन हो रहा है और शनिदेव भी इस महीने तेईस अक्टूबर को वक्री से मार्गी अवस्था में होंगे, जहां मंगल पंद्रह तारीख को राशि परिवर्तन करेंगे, सत्रह को सूर्य, अट्ठारह अक्टूबर को शुक्र, तो छब्बीस अक्टूबर को आपके ही राशि के मालिक बुध का राशि परिवर्तन हो जाएगा। यानी इन चार ग्रहों का राशि परिवर्तन इस महीने देखने के लिए मिलेगा और शनि भी वक्री से मार्गी रहेंगे। तो पहले इन ग्रहों की स्थितियां और इनका फिर बाद में राशि परिवर्तन करना आपके जीवन में किस प्रकार की स्थिति को ला रहा है, उसका हम विस्तार से यहाँ चर्चा करेंगे, क्योंकि सभी ग्रहों की अपनी कोई ना कोई जिम्मेदारी है और वह ग्रह अपनी जिम्मेदारी को किस प्रकार से निभाता है यह उसकी ब्रह्मांड में चल रही हुई स्थितियों के द्वारा ही निर्भर होता है कि आपका भाग्य कैसा है, आपका कर्म कैसा, आपका लाभ कैसा, मान सम्मान, स्वास्थ्य कैसा, शिक्षा कैसी, प्रेम संबंध कैसे, वैवाहिक जीवन कैसा, सभी के बारे में हमारी विस्तृत चर्चा रहेगी, क्योंकि हर ग्रह कुछ ना कुछ तो आपको देगा। अब जब महीना शुरू होता है तो महीने के शुरुआत में हम देखते हैं कि सूर्य, बुध और शुक्र की एक युति राशि में ही बनी हुई है। अगर इसे राजयोग और धनयोग के दृष्टिकोण से देखें तो ये एक बहुत सुंदर योग है। यहाँ बुध शुक्र एक अच्छी स्थिति में शामिल है। अब बुध को यहाँ दो जिम्मेदारी गई है। पहला तो बुध यहाँ राशि का मालिक है, ये मान सम्मान और स्वास्थ्य के लिए देखा जाता है। वहीं बुध यहाँ दशम भाव यानी कार्य क्षेत्र और कर्म का मालिक भी है। अब कार्य क्षेत्र, कर्म, नौकरी, व्यापार, यश, मान सम्मान, प्रसिद्धि, स्वास्थ्य, इन सब के जो मालिक हो गए यहाँ बुध हो गए, और वो बुध 26 अक्टूबर तक स्ट्रांगली प्लेस्ड रहेंगे आपकी राशि के अंदर, जिसको हम कहते हैं भद्र नामक महापुरुष योग। इसका मतलब है ये ग्रह आपके जीवन में आपको नीचे नहीं गिरने देगा, ये ग्रह आपको लगातार कार्य में लगाए रखेगा, ये ग्रह लगातार किसी न किसी साधन से आपके जीवन में धन के आगमन बनाएगा, काम देगा, यश फैलाएगा आपका। ये कॉम्बिनेशन से आप अपने जीवन में तरक्की करेंगे। इस दौरान काम का अच्छा होना, व्यापार का अच्छा होना, नई नौकरी मिलना, नई प्रतिष्ठा, नया सम्मान मिल रहा है। कार्य करते हुए कोई ऐसी अच्छी जिम्मेदारी आपको दी जाएगी जिसको लगता है कि हाँ आप उसके लिए बने हैं। वो समय उस हिसाब से बुध के लिए बहुत सुंदर है। तो बुध ने यहाँ कार्य के दृष्टिकोण से, सम्मान के और यश के समय दृष्टिकोण से बहुत अच्छी भूमिका निभाई है। अब शुक्र कौन है आपके लिए? शुक्र आपके भाग्य विधाता हैं, क्योंकि वो भाग्य स्थान के मालिक हैं और धन दिलाने वाले ग्रह हैं। यानी शुक्र की स्थिति बुध के साथ मिलकर धनयोग और राजयोग परिवर्तित करती है, बनाती है कि लगभग 26 अक्टूबर तक बुध का गोचर यहाँ रहेगा और लगभग इसको कहते हैं ऑलमोस्ट लंबे समय तक बुध यहाँ रह रहे हैं। लेकिन शुक्र शुक्र ग्रह भले ही 18 अक्टूबर तक रहेंगे, लेकिन 18 अक्टूबर तक आपकी बहुत सारी कामों को ये हल कर जाएंगे, बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर जाएंगे, आपके भाग्य को बना जाएंगे, आपको कोई बेटर अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। धन में वृद्धि होना, धन का संचय बढ़ जाना कि अब मेरे पास पैसा आने लगा, अब मेरे पास पैसा जुड़ने लगा, अब मेरे द्वारा बनाई गई योजनाएं सफल होने लगी। क्योंकि योजनाएं कब सफल होती हैं? जब काम ठीक हो और काम ठीक के बाद उसका रिजल्ट आए और पैसा हाथ में आ जाए, तभी आप योजनाओं को सफल मानो। तो यहाँ ये शुक्र और बुध बहुत अच्छे लक्ष्मी योग के अंदर बने हुए हैं। इसको हम अखंड साम्राज्य योग भी कहते हैं। जब केंद्र और त्रिकोण के मालिक धन भावों से संबंध बनाकर केंद्र त्रिकोण में ही बैठ जाते हैं तो ये अपने आप में एक बहुत सुंदर योग हो जाता है। शुक्र भले ही 18 तारीख को राशि परिवर्तन करेंगे, लेकिन उसके बाद इनका जो गोचर है वो अपनी ही स्वराशि के अंदर होगा। यानी शुक्र की स्थिति भी खराब नहीं, बुध की स्थिति भी खराब नहीं, यानी भाग्य भी ठीक, कर्म भी ठीक, धन की स्थिति भी ठीक। अब सूर्य क्या है इसके लिए, इसका थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है कि सूर्य राशि से द्वादशेश है। द्वादश भाव का मालिक खर्च दर्शाता है, नुकसान दर्शाता है, किसी न किसी प्रकार की चिंता को दर्शाता है और वो राशि में चल रहा है। इसका मतलब ये सूर्य आपके जीवन में एफर्ट्स को बनाए रखेगा, कभी भी आपको ऐसा महसूस नहीं देगा कि अब आप रिलीफ महसूस कर रहे हैं, यानी लगातार कुछ ना कुछ काम के अंदर लगाए रखना। ये सूर्य तब तक यहाँ ठीक है क्योंकि ये सूर्य बुध के साथ मिलकर बुधादित्य योग बनाएगा। लेकिन जब ये सूर्य 17 अक्टूबर के बाद राशि से दूसरे भाव में पहुंचेगा तो ये धन के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर केतु है, सूर्य केतु के साथ मिलकर ग्रहण दोष बनाएगा। शुक्र यहाँ इसी राशि में भी होगा, यानी वो नीचभंग राजयोग करेगा, लेकिन सूर्य केतु से सावधान रहना है। कैसे? परिवार के अंदर आपकी वजह से कलह ना हो, परिवार के भीतर आपकी वजह से कोई परेशानी या कष्ट ना आ जाए, उसका एक ध्यान रखना है। अपनी भाषण शैली को अच्छा रखें, पैसे के लेन देन में सावधानी रखें, फिजूल खर्चों से आपको बचना होगा, पैसे को संभाल कर खर्च करें। ऐसा ही नहीं कि बिना वजह आपने पैसा खर्च कर दिया, फिजूल खर्च हो गया और बाद में आप तनाव में आ गए। ऐसी स्थितियों में आंखों से संबंधित परेशानी बढ़ सकती है, चश्मे का नंबर बढ़ सकता है, आंख के आसपास कहीं चोट लग सकती है, उसका आपको ध्यान रखना है। और भगवान सूर्यदेव की आराधना करना ना भूलें। इस पूरे महीने आप आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ ज़रूर करें और भगवान गणेश का भी आप स्मरण कर सकते हैं, तो आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। अब आपकी राशि से पंचम भाव का मालिक कौन है? शनि है। शनि 23 अक्टूबर के बाद वक्री से मार्गी। भाई पंचमेश पंचम में है लेकिन वक्री है तो कार्य में डिले हो रहा है। देता अवश्य है लेकिन कोई ना कोई अड़चन या डिले देता है, उस कार्य को वो धीरे धीरे कराता है। लेकिन अब जब शनि 23 अक्टूबर के बाद वक्री से मार्गी होंगे तो आपकी शिक्षा के लिए अच्छा, आपकी संतान की स्थितियों के लिए अच्छा है, संतान प्राप्ति के लिए अच्छा योग बनाएगा, संतान के सहयोग के लिए अच्छा बनाएगा, शिक्षा में सफलता होगी, शिक्षा में कुछ प्राप्त करने के लिए नया मार्ग मिलेगा।
कुछ रास्ते अपने आप खुलते नजर आएंगे आपको इस शनि की वजह से। ये शनि मार्गी होके धन भावों पर दृष्टि देगा दूसरे और एकादश पे, यानी शनि की स्थिति विद्या से, बुद्धि से, ज्ञान से, आपकी तार्किक तथ्यों से, आपकी बुद्धिमानी से, आपकी योजनाओं से आपको धन दिलाएगी, इसमें कोई भी संदेह नहीं। यानी शनि की स्थिति भी बहुत मजबूत है आपके लिए। शनि त्रिकोण में बैठेंगे अपने राशि में तो ये धन देने वाला ग्रह अवश्य बनेगा। अब बृहस्पति आपके लिए सप्तम भाव के मालिक है। सप्तमेश का सप्तम में जाना आपको जीवन में क्या देता है? सप्तम भाव से संबंधित फलों में वृद्धि करता है। सप्तम भाव स्पाउस का है। ये समय जीवन साथी को प्राप्त करने के लिए अच्छा है कि भाई रिश्ता हो सकता है इस दौरान, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, क्योंकि इसके सामने उच्च का बुध जो राशि का मालिक है वो सप्तम भाव पर दृष्टि देता है। यानी बुध और बृहस्पति आमने सामने, भद्र योग बनाने वाला और हंस योग बनाने वाले दोनों योग आमने सामने। सप्तम भाव पद प्राप्ति का, ये समय प्रमोशन के लिए अच्छा, पद प्राप्ति के लिए अच्छा, सामाजिक स्थितियों के लिए अच्छा, मान सम्मान के लिए अच्छा, सुख साधन वाहन मकान से संबंधित योग के लिए अच्छा, राजनीतिक कार्यों के लिए अच्छा, समाज में अपनी उठ बैठ बनाने के लिए अच्छा है। यानी बृहस्पति अपनी जगह स्ट्रांग होकर बैठे हैं, इनको कोई भी तकलीफ यहाँ नहीं है। अब मंगल थोड़ी चिंता दर्शाता है, क्योंकि मंगल आपके लिए शत्रु है। मंगल कहता है कि मैं तीसरे घर का मालिक हूं तो ठीक है, मैं आपको एफर्ट्स कराऊंगा, मैं आपको मेहनत करने की क्षमता दूंगा, लेकिन मंगल का अष्टमेश होना जहां अष्टम में राहु है, ये अच्छा नहीं होता कि अष्टम में राहु, राहु भी मंगल की राशि में और मंगल भाग्य स्थान में पंद्रह अक्टूबर तक, और फिर मंगल बैठेंगे कर्म स्थान में। यानी इस मंगल की वजह से भाग्य के अंदर बाधा और कर्म क्षेत्र में बाधा ना आ जाए। ये मंगल अष्टम का मालिक है, राशि से अष्टम आपकी स्वयं की गलतियों को दर्शाता है कि मैंने अपने आप गलती करी, मैंने क्रोध किया, मैंने जल्दबाजी की, मैंने किसी से डिस्कस नहीं किया अपने निर्णय लेने से पहले, मैंने अपने आप ही निर्णय ले दिया। यही मंगल है जो आपको इन चीज़ों के लिए नुकसान दिलाएगा। खास तौर पे आपको जब सावधान हो जाना है जब पंद्रह अक्टूबर निकल जाएगी, क्योंकि पंद्रह अक्टूबर के बाद दशम का अष्टम का मालिक दशम में होगा। अष्टमेश का दशम में जाना इस बात को दर्शा रहा है कि भैया ये स्थिति आपके जीवन में अच्छी नहीं है। ये समय कार्य से मन को हटा सकती है कि अच्छा खासा काम कर रहे हैं, बुध अच्छा है, शुक्र अच्छा है, बृहस्पति शनि सब फेवर में है, लेकिन जब से ये मंगल यहाँ आया तब से मैंने अपने काम में अपना आप ही जल्दबाजी और गड़बड़ी करनी शुरू कर दी। बड़ा सावधान रहना है आपको पंद्रह अक्टूबर के बाद, क्योंकि पंद्रह अक्टूबर से लेके अक्टूबर के अंत तक आप अपनी ही गलतियों से अपना काम ना बिगाड़ लें, उसका आपको ध्यान रखना होगा। अपनी ही वजह से अपनी पढ़ाई को ख़राब ना कर लें, क्योंकि मंगल की अष्टम दृष्टि आएगी। अपनी ही वजह से संतान से संबंध ना खराब हो जाएं, अपने क्रोध जल्दबाजी की वजह से लव रिलेशनशिप्स खराब ना हो जाए, उसका ध्यान आपको रखना है। यानी 15 अक्टूबर के बाद चिंता बढ़ाने वाला ग्रह मंगल, और ये कहता है सावधानी रखोगे, धैर्य से चलोगे, जल्दबाजी नहीं करोगे तो जीवन में आगे बढ़ते चले जाओगे। तो ये था मेरा आज का विषय कि अक्टूबर 2022 का महीना कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। कुछ छूट गया है, कुछ बाकी रह गया है तो भी आप मुझे वहाँ पूछ सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। ये था मेरा आज का विषय। फिर से इसी प्रकार की जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं। तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।